नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है स्टार मिस्कू न्यूज़ में। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की एक बहुत महत्वपूर्ण भर्ती की। उससे पहले जो मेरे चैनल पर नए व्यूअर्स हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको UPSSC के परिणाम की और किसी भी भर्ती की कोई भी न्यूज़ सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। दोस्तों, एक बात और, वीडियो शुरू करने से पहले आपको मैं ये बता दूं, मैं आपको आने वाले सात दिनों के अंदर चार परिणामों में से किन्हीं दो परिणाम की न्यूज़ देने वाला हूं। आने वाले एक सप्ताह के अंदर मुझे दो परिणामों की न्यूज़ मिलने वाली है। चार में से कोई दो परिणाम। पहला परिणाम केन सुपरवाइज़र 2016, दूसरा परिणाम जूनियर असिस्टेंट 2017, तीसरा परिणाम होम्योपैथिक फार्मासिस्ट और चौथा परिणाम है कनिष्ठ सहायक 2019। इन चार परिणामों में से किन्हीं दो परिणाम की न्यूज़ मैं आपको 100% एक हफ्ता के अंदर दे दूंगा। दोस्तों, मेरे चैनल पर आपको जो भी न्यूज़ दी जाएगी वो 100% सत्य दी जाएगी। हमेशा सही न्यूज़ देने का ही प्रयास किया जाएगा, कभी भी आपको गलत न्यूज़ देने का प्रयास नहीं किया जाएगा। फिर भी अगर न्यूज़ 1-2% गलत हो जाए तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। दोस्तों, शुरू करते हैं, मुख्य बात क्या है। दोस्तों, मैं बात करने वाला हूं ग्राम विकास अधिकारी भर्ती 2018 के संबंध में। जैसा कि आप जानते हैं, इस भर्ती से जुड़े हुए बहुत बच्चे बहुत लंबे समय से अपने परिणाम का, अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का और अपनी ज्वाइनिंग का इंतज़ार कर रहे हैं। दो ढाई साल इस भर्ती को बीत चुका है, लेकिन अब तक इस भर्ती की ज्वाइनिंग नहीं हो पाई है, डीवी नहीं हो पाया है, कुछ नहीं हो पाया है। और इस भर्ती के बच्चे बहुत ज़्यादा मुझे कमेंट करते रहते हैं कि सर इसका रिवाइज रिजल्ट कब जारी होगा और इसका डीवी डेट कब आएगी और हमारी ज्वाइनिंग कब होगी। इस भर्ती को लेके बच्चे बहुत बड़ी असमंजस में हैं, बहुत बड़ी दुविधा में हैं। दोस्तों, अब मेरे पास जानकारी क्या है मैं आपको ये बताना चाहता हूँ। दोस्तों, एक हफ्ता पहले मैंने आपको वीडियो 2018 के संबंध में जानकारी दी थी और आपसे मैंने ये कहा था कि वीडियो 2018 का संशोधित परिणाम 20 दिसंबर से 30 दिसंबर के बीच में जारी कर दिया जाएगा। दोस्तों, मेरी अब वो बात एकदम 100% सत्य साबित हो रही होती दिखाई दे रही है। अब इस बात की प्रबल संभावना है कि वीडियो 2018 का रिवाइज रिजल्ट 20 दिसंबर से 30 दिसंबर के बीच में जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि दोस्तों सूचना मुझे ये प्राप्त हुई है कि वीडियो 2018 की एसआईटी जांच पूरी कर ली गई है और जो एसआईटी के हेड हैं उनके पास वीडियो 2018 की जांच रिपोर्ट पहुंच चुकी है और आने वाले एक सप्ताह के अंदर एसआईटी अपनी रिपोर्ट आयोग को सौंपने वाली है। इस बात पर मैं एकदम 100% श्योर हूं कि एसआईटी जांच वीडियो की कंप्लीट हो गई है।
और जैसा कि मैंने आपको सूचना दी थी कि 20 दिसंबर से 30 दिसंबर के बीच इसका परिणाम जारी कर दिया जाएगा, अब इसका परिणाम 20 से 30 के बीच में जारी होने की प्रबल संभावना दिखाई दे रही है। दोस्तों, मेरी न्यूज़ कभी गलत नहीं होती, ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। मेरी न्यूज़ को आप पहले भी चेक कर सकते हैं, मेरी न्यूज़ को आप कभी भी आजमा कर देख सकते हैं, कभी भी आपको गलत न्यूज़ देने का प्रयास नहीं किया जाएगा। जो मैंने न्यूज़ दी थी कि इसका परिणाम 20 से 30 के बीच में जारी होगा, तो मतलब जारी होगा 100%। ठीक है, एसआईटी जांच कंप्लीट हो चुकी है। जैसे ही एसआईटी अपनी रिपोर्ट आयोग को सौंपती है, तुरंत आपको सूचना दे दी जाएगी वीडियो के माध्यम से। और मैं इस बात की पूरी प्रबल संभावना है, पूरी उम्मीद है कि आपका रिवाइज रिजल्ट 20 दिसंबर से 30 दिसंबर के बीच में जारी कर दिया जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, यही खबर थी upsssc के संबंध में। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को शेयर कर सकते हैं। और कोई भी नया अपडेट पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद दोस्तों।